कर देनाक लित लेम बागेशवर महाराज को मंदर के शाक्षे मूर्तियों की अब्सक्रा-वार शंघaal का निससां का निसान प्राचिव सलाले एक सिसना कानसान आदिस सक्ष मत्रवाली यदिका मश्यद के नीचे दबे हुए हैं इस से प्रमाड भी है पगवान स्री किष्ण की मूर्ती बहुती बिसाल और अश्ट दातू की थी इसमें सोना चांदी इरे जवारात चड़े हुए थे मुगल सासक और अंग्जेव पगवान स्री किष्ण की बेच की मूर्ती और विग्रहों को अपने खजाने में सामिल कर लिया जनम भूमी मंदर में कोई भी विग्रह वाई मूर्ती जाम मश्यद की सीडियों में नहीं है यदि आप वहां सनातरी हिंदों को एकटा करके ले जाओगे जाओं जाम मश्यद दिनेश सर्मा ने देवगिंदन महाराज जो बागेसवर महाराजी से प्रात्रा की कि ऐसी गलती ना करें जिसे सनातरी हिंदू आगरा में माईश होकर लोटे मत्रा में भवान स्रीकेश का भव्य मंदिर था उसको मुगल सासकों ने तोड़ा और तोड़ करके वहां पर बड़ा चबुत्रा बनाया उस चबुत्र को उपर एक बिल्डिंग बनाई उस बिल्डिंग को आज कधिर इदिगा कहते हैं में भवान स्रीकेश के जितने भी भिग्रे थे वो सबी अश्रधातु के ते और सोने चांदी हीरा-जवाद से नदे को आँ तो मुगल साथक औरंग जेब ने उन सभी भिग्राओं को अपने खजाने में सामिल कर लिया और सोना चांदी हीरा जवाद को लूट लिया जितने भी हमारे भगवान के भिक्रे के अपसेस हैं और प्राचिस साख हैं वो मत्रा वाली मस्जिद इद्गा में दबे हुए आगरवाली जामा मस्जिद में कुछ नहीं है वहां के सीरियों में कुछ नहीं है वहां तो केवल दिखाने नहीं न्याले में इंदों की सभी खराब हो जाएगी इसलिए आप से मेरा पुने प्रात्ना है कि मत्रा यीदगा मस्जिद में सभी प्लाचिस साख मोजूत हैं भगवान की कला तो मंदिर की कलाकरतियां हैं जो संख है फुस्प पर शाष्ट का जिसान है प्लाच